स्टार्ट। भारत की आर्थिक राजधानी मुंबई ने राजनीति, शिक्षा, विज्ञान, संस्कृति, अध्यात्म और समाज कल्याण के क्षेत्रों में भी अग्रणी योगदान दिया है। द योग इंस्टीट्यूट मुंबई ने भी इस महानगर की परंपरा के अनुरूप महत्वपूर्ण योगदान दिया है। आधुनिक भारत में लोकतांत्रिक जागरूकता के पितामह माने गए बुद्धिजीवी देशभक्त दादा भाई नौरोजी के निवास पर इस इंस्टीट्यूट की शुरुआत की गई थी। तब से लेकर आज तक योग के प्रसार में सौ वर्षों की सेवा संपन्न करने के लिए इस संस्थान ने जुड़े सभी व्यक्ति प्रशंसा के पात्र हैं। यह खुशी की बात है कि अपने योगदान को आगे बढ़ाते हुए यह संस्थान के निर्देशन में योग एवं समाज कल्याण के क्षेत्र में उल्लेखनीय कार्य कर रहा है। पैरा। आरंभ से ही द योग इंस्टीट्यूट ने सामान्य घरेलू जीवन जीने वाले लोगों के लिए योग को सुलभ कराया है। महिलाओं के लिए उपयुक्त योगासनों पर 1934 में ही इस संस्थान द्वारा एक पुस्तक प्रकाशित की गई थी। इसी प्रकार स्कूली बच्चों एवं दिव्यांग बच्चों के लिए और वरिष्ठ नागरिकों के लिए विशेष योग पद्धतियों की शिक्षा दी जाती है। मुझे बताया गया है कि आपके संस्थान ने ट्रक चालकों से जुड़ी तकलीफ को कम करने के लिए ट्रकासन विकसित किया है। मुझे जानकारी मिली है कि रोज लगभग 2000 लोग इस संस्थान में आकर आपकी सेवाओं का लाभ उठाते हैं। मुंबई और आसपास के इलाकों में रहने वाले लोगों की दौड़ भाग और तनाव भरे जीवन में संतुलन लाने के लिए योग शिक्षा बहुत उपयोगी है। पैरा। हम सभी जानते हैं कि एक सदस्य देशों की सहमति के साथ संयुक्त राष्ट्र महासभा ने प्रतिवर्ष 21 जून को अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के रूप में मनाने का प्रस्ताव पारित किया था। अपने संकल्प में संयुक्त राष्ट्र महासभा ने यह स्पष्ट किया था कि योगाभ्यास पूरे विश्व की जनसंख्या के स्वास्थ्य के लिए लाभकारी होगा। राष्ट्र संघ ने समस्त विश्व को स्वस्थ बनाने की दिशा में अंतर्राष्ट्रीय सहयोग की आवश्यकता पर बल दिया है। सन 2015 से अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के दिन अधिकांश देशों में योगाभ्यास के आयोजन किए जाते हैं। मेरे विचार से भारत की सॉफ्ट पावर का एक अत्यंत महत्वपूर्ण उदाहरण है। योग आज पूरी मानवता की साझा धरोहर बन चुका है। इस वर्ष 21 जून को मनाए गए चौथे अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के दिन मैं सूरीनाम में था। मैंने सूरीनाम के राष्ट्रपति तथा वहां बड़ी संख्या में उपस्थित लोगों के साथ योगाभ्यास किया। दो राष्ट्राध्यक्षों द्वारा एक साथ योगाभ्यास करने और अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाने का वह अनोखा और ऐतिहासिक अवसर था। आज यहाँ मंच पर आसीन स्वामी भारत भूषण जी ने ही वहां पर योगाभ्यास का संचालन कराया था। पैरा। योग की अंतर्राष्ट्रीय लोकप्रियता के अनेक प्रभावशाली उदाहरण हैं। इस वर्ष मार्च में सऊदी अरब की युवती श्री नौफ को पद्मश्री से सम्मानित किया गया। उनके अरब योग फाउंडेशन के केंद्र आज सऊदी अरब के लगभग हर शहर में सक्रिय है। चीनी मूल की अमेरिकी नागरिक सुश्री चांग ने चीन और अमेरिका में योग की लोकप्रियता को नए आयाम दिए हैं। उन्हें वर्ष 2016 में पद्मश्री से सम्मानित किया गया। योग फेडरेशन ऑफ यूरोप के अध्यक्ष सर्बिया के श्री प्रेद रागनी यूरोप के अनेक बड़े शहरों में योग का प्रचार प्रसार किया है। उन्हें भी वर्ष 2016 में पद्मश्री सम्मान प्रदान किया गया। इस प्रकार पूरे विश्व में योग के प्रति उत्साह दिखाई दे रहा है। पैरा।
योग का अर्थ है जोड़ना। योग का अभ्यास व्यक्ति के शरीर, मन और आत्मा को जोड़ता है और स्वस्थ बनाता है। इसी प्रकार यह एक व्यक्ति को दूसरे व्यक्ति से, एक समुदाय को दूसरे समुदाय से और एक देश को दूसरे देश से जोड़ सकता है। योग के पीछे जो सोच है उसके अनुसार सारा संसार एक ही परिवार है, जिसे हम सब वसुधैव कुटुंबकम कहते हैं। भारत की पहल पर योग के प्रति विश्व समुदाय का सम्मान बढ़ा है। अतः इस क्षेत्र में हमारी जिम्मेदारी और भी बढ़ जाती है। योग की बढ़ती हुई लोकप्रियता के कारण कई ऐसे केंद्र भी सक्रिय हो गए हैं जिनमें योग दर्शन तथा योगाभ्यास पद्धति के बारे में समुचित ज्ञान और श्रद्धा का अभाव है। अतः योग पद्धति को सही और सरल तरीके से जन सुलभ बनाना योग से जुड़े अच्छे संस्थानों का दायित्व है। सबको मिलकर यह सुनिश्चित करना है कि योग के भली भांति प्रशिक्षित ट्रेनर्स देश विदेश में उपलब्ध हों। योग की वैज्ञानिकता के कारण इसका प्रभाव बढ़ रहा है। बहुत से लोगों को स्मरण होगा कि भारत के पहले अंतरिक्ष यात्री राकेश शर्मा ने स्पेस सिकनेस से बचाव के लिए अंतरिक्ष यान में योगाभ्यास किया था। इंटर इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन के अंतरिक्ष यात्रियों ने भी योगाभ्यास किया था। पैरा योग की शिक्षा किसी संप्रदाय या पंथ से जुड़ी नहीं है। कुछ लोग योग को संप्रदाय से जोड़ते हैं, परंतु ऐसा बिल्कुल नहीं है। योग तो स्वस्थ जीवन जीने का एक रास्ता है, जिसे अपनाने से मनुष्य के शरीर, मन और पूरे व्यक्तित्व को लाभ मिलता है। डॉक्टर सेहत सुधारने के लिए सवेरे टहलने और व्यायाम करने की सलाह देते हैं। लोग डॉक्टर की सलाह के मुताबिक जीवनचर्या भी अपनाते हैं। उसी तरह योग भी एक स्वास्थ्यप्रद पद्धति है। जब व्यक्ति स्वस्थ रहता है तो परिवार स्वस्थ रहता है। जब परिवार और समाज स्वस्थ रहते हैं तो देश स्वस्थ रहता है। सभी देशों के स्वास्थ्य के आधार पर पूरा विश्व स्वस्थ जीवन का लाभ ले सकता है। सर्वे संतु निरामया की हमारी सोच का यही लक्ष्य है कि दुनिया के सभी लोग स्वस्थ और रोग मुक्त रहें। इस सोच को साकार करने में योग का रास्ता बहुत उपयोगी है। पैरा योगाभ्यास करने से हर व्यक्ति की इम्यूनिटी बढ़ती है। योग के अनेक प्रशिक्षक प्राणायाम एवं योगासनों की उपयोगिता बताते हुए यह स्पष्ट करते हैं कि किस प्रक्रिया को करने से किन किन रोगों का प्रतिरोध हो सकता है। आजकल जीवनचर्या से जुड़ी बीमारियां बढ़ रही है। यह एक आकलन के अनुसार भारत में 20 वर्ष से अधिक आयु वर्ग की लगभग एक चौथाई से अधिक आबादी हाई ब्लड प्रेशर से प्रभावित है। ऐसी बीमारियों की रोकथाम में भी योग चिकित्सा को उपयोगी माना जाता है। साथ ही उनकी ऊर्जा और सक्रियता का स्तर भी अच्छा रहता है। योगासन से एकाग्रता भी बढ़ती है। स्कूलों और कॉलेजों में योगाभ्यास कराने से हमारे बच्चों और युवाओं के समग्र विकास में बहुत सहायता मिल सकती है। पैरा द योग इंस्टीट्यूट द्वारा प्रकाशित एक पुस्तक भी शामिल है। यह तथ्य इसलिए महत्वपूर्ण है कि पूरी मानवता से जुड़े ज्ञान के इस संग्रह में योग को शामिल किया गया है और योग के विषय पर इस संस्थान की पुस्तक को चुना गया। इस ऐतिहासिक संस्थान के शताब्दी समारोह के अवसर पर मैं एक बार फिर द योग इंस्टीट्यूट से जुड़े प्रत्येक व्यक्ति को बधाई देता हूँ। मुझे विश्वास है कि आप सभी योग के प्रचार प्रसार थे जन कल्याण के अपने प्रकल्पों को निरंतर आगे बढ़ाते रहेंगे। स्टॉप।
Thank you. इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि लेटेस्ट वीडियो की जानकारी आप तक सबसे पहले पहुंच सके। वीडियो को लाइक और डिसलाइक अवश्य करें। कोई सुझाव और प्रश्न हो तो कमेंट बॉक्स में लिखें और वीडियो को अपने फ्रेंड्स और क्लासमेट्स को शेयर करें।